नमाश्चिका दोस्तों स्वागात है आपका MCQ IQ में यह हमारा थर्ट पार्ट है स्टेटिक जी की का डेली हम 10 कोशन करते हैं तो चले शुरू करते हैं फर्स्ट कोशन है सेवी के अध्यक्ष कोन है को इस दा चेर्मेन ऑफ सेवी और काफी इंपोरेंट कोशन है सेवी की इसलिए इंपोरेंट है सेवी की बात करते हैं सेवी बना कब था यह फाइनेस मिनिस्टर के अधीन आता है यह बना था 12 अप्रेल 1988 में इसको स्टेटिटरी पावर कब मिली थी 30 जनवरी 1992 में इसको पावर इंटिड्यूस हुई थी और कौन से एक के तेहट 1992 के एक देखिए फॉर्मेशन डेट पूछेगा तो फॉर्मेशन 12 अप्रेल 1988 लगाएंगे फॉर्मेशन डेट थी सेवी की अगर पावर इंटिड्यूस कब हुई थी इनको तो 92 में हुई थी 80 जनवरी 1992 में और कौन से एक के तेहट तो सेवी एक 1992 के तेहट पावर इनको इंटिड्यूस हुई थी इसका हेटकोर्टर बॉमबई में है और मादाभी पूरी बुक इसकी चेर्मेन है और यह फर्स्ट वोमेन चेर्मेन थी सेवी की पाइनेस मिनिस्टर के अधीन काम करता है सेवी सेवी का फुल फॉम भी याद रखिए आप सेकुरिटी एंड एक्चेंज बॉर्ड ऑफ इंडिया सेवी का फुल फॉम है नेस्ट कोशन है इन विच ओफ फॉलॉइंग यूटी यूटी यूटेटरी देयर और एड्मिस्टेटर वेर तेयर इस नो पोस्ट ओफ लेफ्टेंड गवर्नर निमलिकित किस केन सासे त्राज में प्रशासक होते हैं वहां पर उप राजपाल का पत नहीं होता देखे दो चीज हैं गवर्नर होते हैं जिसको हम राजपाल बोलते हैं गवर्नर को होते हैं स्टेट्स में होते हैं हमारी कितनी स्टेट है 28 स्टेट और इनको अपोइंट करता है पेसिनेंट गवर्नर के पास बहुत जारा पावर होती है गवर्नर क्या कर सकता है जो भी स्टेट्स में CM वगेरा होते हैं उनको अपोइंट करता है जो भी इंपोर्टेंट बिल्स हैं उनमें साइन करता है गवनर इनके पास पावर बहुत होती है ठीक है सपत भी दिलाता है CM को और पावर बहुत सारी होती है गवनर के पास अब हम UT की बात करते हैं Union territory Union territory कैसे decide होती है जो भी small area होता है जैसे Delhi हमारा चोटी जगा है उसको UT बना दिया पॉंडिचेरी चोटी जगा है लक्ष्ट्रिप चोटी जगा है अंडबानने को बाद चोटी जगा है यह सब चोटी जगा है इनके पास area काम है उनको हमने UT बना दिया और यह थोड़े दू के officer होते हैं जिनका भी background होता है ISA IPS officer उनको प्रासासक बनाया जाता है administrator बनाया जाता है और left-end governor जितने भी minister वगे रहे हैं ठीक है उप राजपाल उनको बनाया जाता है left-end governor उस UT में होती है जहां पर विदानसभा होती है विदानसभा होती है आपने देखा होगा जहां पर विदानसभा होती है legislative assembly होती है वहां पर CM appoint करते है तो जितनी भी UT है जो हमाई 3 UT है gavernर भी होते है लेफ्ट एड्ड गवणर भी होते है तो जहां पर विदानसभा है वहां पर he beach लेफ्ट एंड governor होते है मगर दो UT ऐसी है जहां पर विदानसभा नहीं है जब भी left-end governor को ए administrator होते हैं तो देखिए left-end governor कौन कौन सी UT में है पहली बात तो 8 UT हमारी जिसमें से 5 UT में left-end governor है ठीक है अंडमान निकवार डेली जम्मु काश्मी लद्दाक और पॉंडिचेरी इसमें से जो 3 UT है जैसे देली जम्मु काश्मी और पॉंडिचेरी यहाँ पर legislative assembly है ठीक है यहाँ पर चुनाओं होते हैं और cm होते हैं यहाँ पर पॉंड होते हैं left-end governor के साथ ठीक है तो यह याद रखना है मगर चलती किस की है चलती पेशिरेंट की है ठीक है क्योंकि UT है चलती पेशिरेंट की है मगर cm अपॉंड होते हैं क्योंकि व्यदान सब आए मगा अंडमान निकुवार लेस लेटी असेम्म्ली नहीं है मगा जब पॉंड राजन इनको एडिशनल चार्ज मिला है पॉंड चेरी का तो यह UT याद रखिए फिर आते हैं एडमिस्टेटर जो भी प्रासासक होते हैं ना IPS रेंग वाले उनको एडमिस्टेटर बना जाता है तो चंडिगर दादरनगर हवेली और दमनें और दिव को मर्स कर दि पॉंडिगर में बनवारी लार पुरहित उसके घूवैंड रेंदमनेंदीव और दादरनगर हविली के प्रफुल पॉडऑ पतेल यह गोवंडर हैं देली में जम्मू काश्मीर वाद्डाग में इसमें अब क्या होता है देखिए हमारी 8 UT हैं इसमें थे देली जभी जम्म legislative assembly विदान सबाय और council of minister हैं इसलिए यहाँ पर cm और governor left-end governor दोनों होते हैं कोई कि विदान सबाय अब अंडबार और निकुबार और लक्षदीप को इसमें भी left-end governor होते हैं इनके पास बहुत पावर होती है ठीक है इन दो यूटी के पास जो हमारे तीन यूटी बची है ना चंडीकर, दादन नगर, हवेली और दमानें दियू और लक्षदीप यह तीन यूटी हैं हमारी जिसमें जिसको गवन कोन करता है administrator प्रसासक होते हैं इसमें प्रसासक समालते हैं जिसको अपोइंट करता है पैसे रेंट जो प्रसासक होते हैं वो IAS rank के होना चाहिए या IPS rank क होना चाहिए मगर क्या होता है 1985 की बात करो मैंने बताया चंडीगर, चंडीगर में भी प्रसासक होना चाहिए मगर 1985 में जी खुआ था, 1955 में बोला था जो गवंवनर होका पंजाब का, जो भी पंजाब का nap वही गवनर होगा चंडिगड का ठीक है याद रखना जो भी पंजाब का गवनर होगा वो अटोमेटिकली गवनर हो जाएगा चंडिगड का क्योंकि हर्याना और पंजाब की केपिटल कुन सी है चंडिगड तो इसलिए जो भी पंजाब का गवनर होगा वो अटोमेटिकली च है एक है यह gheeण कर रहे है जिसको पॉन कराए यह फर्स्ट ऐसे पॉन धीव मैं एस अडिकर गवनर पहले लक्षदीप में प्सविशर यह १िनेशवर शर्मा जी इनकी टेथ हो गई थी उसके बाद प्रफुल पते लेना उनको भी shiftorer अच्छी यह का और मैं देख लिए चंडिगड़ का भी गवनर हो जाएगा तो चंडिगड़ के गवनर भी रह चुके हैं एक पॉलिटीशन तो जो तीनों स्टेट है ना मारी चंडिगड़ दमनेंदीव और दादनगर हवी लिए लक्षदीव इन तीनों में पॉलिटीशन भी गवनर बन चुके हैं ठीक है याद रखना है इन्पोडेंट कोशन है कोई भी डाउट हो कमेंजिशन में कर देना नेस्ट कोशन है ब्रहमोज मिसाइल का नाम बारत की किस नदी के नाम पर रखा गया है ब्रहमोज मिसाइल इस नेम आफटर विच रिवर नाम पर रखा रखा ब्रहम मतलब ब्रहमा पुत्र इंड्या की रिवर अगई Android मोक वाध मौक्सवा किस नाम है द्रश्या की रिवर के नाम है लगश्वा दिग को ब्रहमोज मिसाइल इंडीया को crunchy मिसाइल और यह कौन सी द्रहा उपर वह निकली नदा कर लिए था चाइना ने इंडाया से निकलीつ दोनों एक यह इंडिया पोची इंडिया पोचा से पार बांगरादेश में गिर जाती ए बांगरा डेश ब्यव बंगाल के नाम बोलते हैं सेंग थी सेंग तो बोलते हैं इस नदी को इब्बत में और जब इंडिया में आती है इंडिया में दिहांग बोलते हैं इस रिवर को इंडिया में दिहांग बोलते हैं और बंगाल में क्या बोलते हैं जमुना बोलते हैं इस रिवर को याद रखना है जमुना बोलते हैं इस रिवर को तीनों अलग लग ना में इसांगपो बोलते हैं कांगपो इबत में ब्रह्मापुत को दिहांग रिवर बोलते हैं और ब्रह्मापुत बोलते हैं जब अरुणाचल पादेश से अंदर आती है न यह रिवर जब बोलते हैं दिहांग रिवर और आसाम में इसको बोलते हैं ब्रह्मापुत दोनों या इस लंका को अरवा था उसमें शिलंका को अराया इंडिया ने और इंडिया ने यह किताब जीता है तो अंडन 19 जो अरवाया इस बार और यह जो एश्या का पुआ था कहां पर वह था दुबाई में हुआ था नेश कोशन है finance commission is formed by president after how many years with आयोग की गठन राश्पती द्वारा कितने वर्ष बात की जाती है तो आज वर्ष इसका correct answer है finance commission की बात करते है तो आर्टिकल 280 आता है finance commission का आर्टिकल वो president अपॉइंट करता है 5 साल के लिए finance minister की बात करते है finance minister को ने हमारी अभी तो निर्मला नि निया मिलता है जादु वहाँ जाक़र माइन में जादु कोड़ा माइन काहां पर है जारकन्ट में तो जादु कोड़ा माइन रहन मे इना वो फश्ट माइन कंट्राइ탁 हमारी इंड्या country की जिसमें uranium का और मिला था, तो जादुकोडा माइन है, वो uranium माइन है और ये सिंगभांग डिस्टिक में परती है, सिंगभांग डिस्टिक कहाँ पर है, जारकंड में, और ये फर्स्ट uranium माइन थी इंडिया की, अब चालो हो गए थी ये माइन, 1967 से सिस्टिनेट के बीच में यह चालू ओग थी IMPORTANT EURAINIUM MINE इंटिय में कौन कौन से IMPORTANT EURAINIUM MINE है तो RAPD. JAHरकंड में जादू грडग Isra वह भी Jhaaralis Hans नर्व overlapahar Mines यह भी Jharkand में Mines भाटिन Mines यह भी Jharkand में इंपोरेट गॉल्ट माइन दिख़ते हैं इंडिया में, तो गोल्ड माइन बहुत इन्पोर्टेंट है। इन्पोर्ट inability मात्या सची किरी मैं यह और कि होंदेट ऑनिगी कनल दी रजहरा डिलि रजह्रा चतिजगण में मैंसent रटनागी मैंस मराश्ट में संदर्गण मैंस उडिसा में जोडा माइन्स उडिसा में, कियोंजार माइन्स उडिसा में, इन्पोर्टेंट है, जादपूर माइन्स उडिसा में, अलंपारा आरन माइन्स केरला में, बरबिल माइन्स उडिसा में, मयूरबंच माइन्स उडिसा में, गुरुनत आरन माइन्स कंनाटका में, गुहा माइन् माइन्स इंपोर्टेंट में बहुत कोश्यान आते हैं वींटर ओलंपिक 2022 के लिए वारत का पहला आथलीट कौन बनाए इसका असाफ मौहमत खान जम्मू काश्मिर के में इंका वुन्सा कीह में आल्पाइन स्कीर में यह पहले परसा ने इंडिया के जिसने विंटर ओलिपिक में इसके जुक्त रेहरी में Alice लेग्जबे टू आइजलेंड रख दिया है किसने ऑस्टेलिया ने और ऑस्टेलिय केपिटल क्या है केंवेरा वू इनोगेरेटेट दा कल्पना चावला स्पेस साइंस रिशाच सेंटर की उद्गाटन किस ने की थी तो इस ते करेक्ट आंसर है राजना सिंग ने करी था चैना से आया था ठीक है किसके वन रूप आया था जो चंद करण रूप था इनकी कोट में आया था याद रखना चंद कुप सेकेंड के कोर्ट में आया था था यह हमारा स्टेटिक जीचे का पार थर था अगर आपने इस सिरीज ने देखिए तो वह कोशन देख लीजिए वो भी important question है, और मैं ये SSC के lecture पढ़ा रहा हूँ आपको, topic wise, previous question, history से start करा है मैंने, वो series तो बिनकुल मर भूलना आप, static जी के SSC series, ये सब बहुत important series हैं, क्योंकि इससे question exam में आते हैं, और मेरा explanation बहुत होता है, SSC वाली series में, जैसा storytelling में होता है, अगर आपको वीडियो बसाना तो like करें, share करें चैनल को, और subscribe करें हमारे चैनल को, thank you for watching, MC की IQ,